नमस्कार, मैं आपका दोस्त engineer Prabhat Kumar Singh, Nirala construction channel में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं आपको एक बहुत ही खूबसूरत बन रहे घर का साइड एलिवेशन का डिज़ाइन और फ्रंट एलिवेशन का डिज़ाइन दिखाना चाहता हूं। और अच्छा बात यह है कि इस घर के आगे में आप देख रहे हैं एक portico भी आपको देखने को मिलता है। सारा जानकारी मैं दूंगा, पहले जान लीजिए इस घर का साइज। तो ये घर है, ये 40 फीट बाई 35 फीट में बनाया जा रहा है। मतलब ये जो आप इसका फ्रंट एलिवेशन देखेंगे वो 35 फीट में बनाया गया है। फ्रंट एलिवेशन की तरफ मैं आपको ले जाऊंगा, portico के बारे में भी बताऊंगा, लेकिन उससे पहले मैं आपको साइड एलिवेशन में दिखाना चाहता हूं। आप देख पा रहे हैं कि साइड एलिवेशन में वैसे ज़्यादा कुछ काम नहीं किया गया है, बिल्कुल सिंपल डिज़ाइन का। आप ये छज्जा भी देख सकते हैं, तीन विंडो है, तीनों के ऊपर सिंपल डिज़ाइन का छज्जा। ऊपर में देखेंगे छत के ऊपर तो आपको एक बिट डिज़ाइन नज़र आ रहा है जो कि फ्रंट से लेकर साइड की तरफ कंटिन्यू बनाया गया है। अब चलते हैं इस घर के फ्रंट एलिवेशन की तरफ, जहां बहुत ही अच्छे तरीके से काम किया गया है। हालांकि कलर का काम अभी चल रहा है, उसके बावजूद भी आप बहुत सारा ले सकते हैं इससे आइडिया। ये है portico घर का, और देख पा रहे हैं कि कुछ सिमिलर डिज़ाइन का उपयोग किया गया है विंडो में भी और portico में भी। तो चलिए सबसे पहले मैं लेके चलता हूँ इस विंडो की तरफ, जहाँ पे कुछ गलतियाँ भी हुई है उसके बारे में भी मैं आपको बताना चाहता हूँ। तो यहाँ पे देखिए किस तरीके से बनाया गया है। ये जो आप देख रहे हैं लगभग चार फीट चौड़ा विंडो, तो इसे ब्रिक वर्क के द्वारा ही बनाया गया है। जब ईंट की जोराई हो रहा था उसी समय बाहर निकालते हुए इसे जोराई कर लिया गया था। और ऊपर में आप देख रहे हैं कि आर्क शेप का इस्तेमाल यहाँ पे किया गया। आप चाहें तो ढलाई के द्वारा भी इसे आसानी के साथ बना सकते हैं। हालांकि यहाँ का एक ईंट जो है वो टूट गया है, लेकिन उसे ढलाई के द्वारा बनाया जाएगा। देखिए जो दोनों दाहिने और बाएं वाला ईंट था वो हल्का छोटा था, और जो बीच वाला जो डिज़ाइन लगाया गया वो हल्का बड़ा था। और इसी डिज़ाइन का आप यहाँ पे नमूना देख सकते हैं, दोनों तरफ इसे बनाया गया है, जिससे आपको एक अच्छा कॉम्बिनेशन देखने को मिलेगा। मैं आपको दूर से भी दिखाऊंगा, लेकिन पहले आप देख लीजिए यहाँ से इस घर का एंट्रेंस है। चौड़ाई का बात किया जाए portico का तो छः फीट का है, और लंबाई का बात किया जाए तो तेरह फीट का है। मतलब तेरह फीट बाई छः फीट का ये portico है। यहाँ से सीढ़ी का काम है वो चल रहा है। सारा चीज़ मैं आपको दिखाऊंगा, बस आप देखते जाइए जाइए, बहुत सारा आइडिया आप ले सकते हैं। यहाँ पे आप चाहें तो ग्रिल वगैरह भी लगा सकते हैं। एक तरह से माना जाए तो ये आपका वेटिंग एरिया का भी काम कर सकता है। तो देखिए यहाँ पे ये कॉलम लगाया गया है। आप चाहें तो नौ बाई नौ इंची का कॉलम से भी काम कर सकते हैं, लेकिन यहाँ पे देख रहे हैं बारह इंची बाई <coughs> नौ इंची का दो कॉलम आप देख सकते हैं। यहाँ पे बीम के द्वारा इसे कनेक्ट किया गया है, इधर भी और उधर भी, जिससे आप आ, आ, आपके इस portico को सपोर्ट मिल सके। तो देखिए दूर से दिखाता हूँ आपको, सारी चीज़ें अच्छे से समझ में आएगी। ऊपर में बहुत ही अच्छा यहाँ पे काम किया गया है, और बिट डिज़ाइन का भी इस्तेमाल आप देखेंगे, सामने की तरफ आप देखेंगे तो ये यहाँ पे मिल जाता है दोस्तों खाली जगह, उसके ऊपर में देखेंगे तो आपको मिलता है आर्क शेप, और इधर साइड में देखेंगे तो जो हमारा मोटार रहता है सीमेंट वाला, उसी का उपयोग करते हुए बनाया गया है। ये देखिए ऊपर में आपको मिल जाता है स्लोप डिज़ाइन और ये देखिए जो ये पट्टी डिज़ाइन है, इसे दो इंची चौड़ा आप बना सकते हैं और बीच में उसे आप देख सकते हैं ईंट की मदद से या फिर ढलाई की मदद से इसे बनाया जा सकता है। ये देखिए ये दोनों मिलके आपको एक अच्छा कॉम्बिनेशन देंगे जब आप एक अच्छे कलर कॉम्बिनेशन के साथ इसे कलर करेंगे। तो ये तो बात है दोस्तों portico का और विंडो का। जब भी आप घर बनाए तो कोई ऐसा काम करे जिससे आपको एक अच्छा कॉम्बिनेशन मिले, मतलब आपके जो विंडो है वहाँ पे और आपका जो portico यहाँ पे देखिए दोनों ये सेम डिज़ाइन बनाया गया है जिससे आपको एक अच्छा लुक मिलता है। तो देखिए इस टाइप से काम किया गया है, इसका भी आप ध्यान रखेंगे। यहाँ पे जब आप डिफरेंट कलर से पेंटिंग करेंगे तो आपको एक अच्छा रिजल्ट देखने को मिल सकता है। जो भी इस घर का विंडो है उसे आप देख पा रहे हैं कि लकड़ी का लगाया गया है। यहाँ पे लाइटिंग वगैरह के लिए भी व्यवस्था किया गया है। आप चाहें तो अपने मनचाहा जगह में पॉइंट दे सकते हैं उसी समय जब आप इस portico की ढलाई करवा रहे होंगे। तो देखिए कुछ इस टाइप से काम है। बात किया जाए ऊपर वाला हिस्से का तो देखिए जो स्लोप डिज़ाइन है वहाँ पे प्लास्टर का जो मोटार रहता है उसी का उपयोग करते हुए इस टाइप का कटिंग डिज़ाइन आप बनवा सकते हैं। लेकिन मैं आपको बताऊंगा कि जो एक्सपर्ट मिस्त्री रहेंगे वही इस टाइप का कटिंग कर पाएंगे। आप चाहें तो यहाँ पे जो छप्पर वाला डिज़ाइन होता है उसका भी इस्तेमाल कर सकते हैं, छप्पर भी आप ऊपर में लगवा सकते हैं। तो देखिए मैं आपको दूर से दिखा रहा हूँ इस घर का फ्रंट एलिवेशन का डिज़ाइन, साइड एलिवेशन का डिज़ाइन, portico के बारे में आप आइडिया लगा सकते हैं। बहुत ही जल्द इस घर का वॉक थ्रू भी मैं आप लोग के लिए लाने वाला हूं और construction कॉस्ट का वीडियो भी लाने वाला हूं। देखना चाहते हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए इंजीनियर प्रभात और पूरी टीम को दीजिए इजाज़त। नमस्कार।